Hey guys welcome to my YouTube channel. जी हाँ दोस्तों, आप सभी कैसे हो? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो भी Lab Technician है, चाहे वो DMLT स्टूडेंट हो या BMLT स्टूडेंट हो या DRIT स्टूडेंट हो, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गवर्नमेंट vacancy के बारे में, जो एक vacancy निकली है, हम कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे। साथ ही साथ में उसकी एप्लीकेशन फ़ीस कितनी है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कंप्लीट डिटेल से इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। और साथ ही साथ में दोस्तों अगर ये पूरा नोटिफिकेशन आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं, 37 पेज का नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं या पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा हमारा टेलीग्राम का, आप चाहे तो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं या वहाँ पे आपको ये लिंक अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है गाइस, सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे, आप देख सकते हैं vacancy कहाँ निकली है, वो निकली है Sanjay Gandhi post graduation institute of medical science. दोस्तों लखनऊ के अंदर Sanjay Gandhi post medical medical institute है दोस्तों, वहाँ पे ये vacancy निकली है और बिल्कुल गवर्नमेंट vacancy है। ठीक है गाइस, आप देख सकते हैं SGPGI, आप देख सकते हैं दोस्तों संजय गांधी पोस्ट ग्रेजुएशन। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले आप वेबसाइट के ऊपर भी क्लिक करके वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट बात करेंगे पूरी डिटेल से। ठीक है गाइस, आप देख लीजिए कितनी vacancy है, क्या है, आप देख लीजिए, पूरा आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं टेक्नीशियन रेडियोलॉजिस्ट के लिए भी काफ़ी अच्छी vacancy है, 34 vacancy दोस्तों आप देख सकते हैं, जो भी रेडियोग्राफर है उनके लिए। फिर उसके बाद में हम जो नेक्स्ट बात करते हैं वो है मेडिकल Lab Technologist। दोस्तों जो भी DMLT या BMLT या BSc MLT के स्टूडेंट हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी हम नीचे कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे। इससे पहले दोस्तों मैंने वीडियो बना रखा था बट इसी के ऊपर I think, और ये फॉर्म दोस्तों वापस रीओपन हो चुके हैं, तो ऐसे में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए कितनी पोस्टें हैं, हम कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे। मेडिकल, मेडिकल Lab Technologist के लिए आप देख लीजिए अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिवाइडेड कर रखी है। आपकी जो भी कैटेगरी हो, चाहे S C, S T, O B C, E W S, तो आप देख सकते हैं टोटल जो हम पोस्टों की बात करेंगे वो है 137। आप देख सकते हैं 137 पोस्ट है दोस्तों। तो ऐसे में आप कंप्लीट सेंट्रल लेवल की vacancy है, तो ऐसे में आप कंप्लीट तैयारी कीजिए। साथ ही साथ में आपका सिलेक्शन भी में भी हो सकता है आपका हो जाए। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट चीज़ है वो है जूनियर मेडिकल Lab Technologist के लिए भी काफ़ी अच्छी vacancy है, 23 vacancy है। 137 Lab Technician के लिए और 23 जूनियर मेडिकल Lab Technologist के लिए।
अब दोस्तों हम बात करते हैं कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है। आप इसकी जो फ़ीस की हम बात करते हैं, आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज इसको दे रखा है ओबीसी और ईडब्ल्यू के लिए और एस सी एस टी के लिए कंप्लीट डिटेल से दे रखा है। हज़ार रुपये दोस्तों इसकी फ़ीस है। उसके बाद में जो अठारह परसेंट जी एस टी है, ठीक है गाइस, एक सौ अस्सी मतलब ग्यारह सौ अस्सी रुपये टोटल इसकी फ़ीस है, एप्लीकेशन फ़ीस है, फॉर्म फ़ीस, ठीक है गाइस। उसके बाद में हम बात करते हैं अब अप्लाई कौन कौन कर सकता है, हम डिटेल से बात करेंगे। आप देख सकते हैं, एक सेकेंड गाइस, ये देख लीजिए। मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की हम बात करेंगे सी पे, वो है बैचलर, चाहे वो BMLT स्टूडेंट हो, bachelor degree in medical lab laboratory technology, ठीक है medical laboratory science on government. दोस्तों जो भी गवर्नमेंट से वैलिड यूनिवर्सिटी है, चाहे वो स्टेट लेवल की हो या सेंट्रल लेवल की हो, वो अप्लाई कर सकते हैं। उनका साथ ही साथ में उनका रजिस्ट्रेशन होना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, टू ईयर का दोस्तों आपका एक्सपीरियंस भी मांग सकते हैं। फिर उसके बाद में आप देख लीजिए जूनियर के लिए भी यही है, twelfth ten plus two science subject होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ठीक है गाइस। उसके बाद में जो भी आप ट्वेल्थ करते हो वो रेगुलर होना चाहिए, साथ ही साथ में आपका डिप्लोमा DMLT वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ये हमने कंप्लीट डिटेल से बात कर ली थी। वन थर्टी सेवन पोस्टें दोस्तों जो है DMLT या BMLT स्टूडेंट के लिए है, जो भी Lab Technician है उनके लिए, और ट्वेंटी थ्री जो जूनियर Lab Technician है उनके लिए। तो आप कंप्लीट अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा। आप इस पूरी पीडीएफ को मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। आप पूरा एक बार पढ़ लीजिए, कंप्लीट पूरा नॉलेज ले लीजिए, उसके बाद में आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है गाइस। आपको कंप्लीट दिख रहा हुआ होगा। और थैंक यू सो मच आप सभी का। हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर काफ़ी जल्दी चालीस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं दोस्तों। थैंक यू सो मच आप सभी का, thank you so much again and again. काफ़ी जल्दी हम चालीस हज़ार सब्सक्राइबर को क्रॉस कर लेंगे। आप सभी का मुझे सपोर्ट ऐसे ही बना रहे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.